हलो जैने दोस्तों मैं राहुल सिंग राहुल वाइफाइ स्टिडी में आप लोगों का बहुत दोस्त वाकत करता हूँ आज 10 सितंबर 2020 से और 10 सितंबर 2020 से प्रतिकी परिच्छाओं के दिश्टी कोर्स जो महात्यपूर्ट खबरे हैं वह लेकर के लिए लेकर के मैं आपके लिए आ चुका हूँ जिहां बात किया जाएक यूपीटी पर्यसी यानि उत्तर पर्देश सोया योग के समद में और आयोग कागला रिजल्ट इस भरती का हो सकता है अक्टूबर की 30 सब्ता में आयोग आयोग का सकता है परिच्छाओं और इस भरती को लिएकर के उत्तर पर्देश अधिनसर सिवा चैनायोग का हाई कोट का हस्ता शेप से इनकार और उत्तर परिच्छार का रिजल्टिव के समद में जानकर दियागी क्या प्रियाएं हुई हैं और 21 तारिक से यानि 21 सितंबर से जो आपके स्कूल कालेज उत्त सभी कबरों पर प्रकाश डालेंगे लेकिन उससे पहले चैनल पर आप पहली बार विजिट कियें तो चैनल को जहूर सब्सक्राइब कर लें साथ नेबर आइकॉन की घंटी प्रस कर लें चलिए अब देखते हैं वन बाई वन एवरी न्यूज पर खबर यहां से पूरी वि सब्सक्राइब कर दिया है जैसा कि आप लोगों को लगातार इस भरती के समने कमेंट भी आ जारी किया जाएगा और पिछले एक महीने से समने की वाला सौशन मिलता रहा था और यह सब महुंद आ जा जाते हैं लेकिन अंधता कर इसका फानल रिजट स्वारी इसकिल की से इंटर्व्यू के लीए कॉल किया है तो आलमोष 352 दों के लिए 705 बच्चों को क्या गया है और बात क्या जा तो एक के लिए अब दो-डो-डो कंडिडिक की दावेदारी होगी है ना तो महत्पूर चीज है आप अपनी जो है अच्छे से इंटर्व्यू बनाया रख और जो भी इंटर्विव के चीज़े होती हैं उत्ता प्रदेश अधिनस्त सिवाथ चैनल विश्य स्तौर पर उन सब चीजों को जो है जान से देखिए और हमारी कोशिज रहे हैं कि जूनियर असिस्टेंट जो इंटर्विव आपकी 15 सितंबर से स्टार्ट हो रही है जो आप आगे बात करेंगे अब हम लोग नए रिजल्ट के सुनने जिया मैं आपको बताना चाहता हूँ उत्ता पदेश अधिनस्त सिवाथ चैन आयोग के खिलाप जैसा कि आप लोगों ने देखा होगा कल जो है एक अभियान चला था रात को 9 बचकर 9 मिनट पर उस अभियान में क कुछ का पाना ठीक नहीं होता है सब एक ही चट्टे बट्टे की कहानी है एक ही सिक्के के सब पहलू है कोई भी पार्टी हो जिया कोई भी पार्टी हो सब उसी तरीके से हैं कि छात्रों के साथ सब अपने अपने समय पर चलावा करते हैं यह तो कहने की बात है कि यह होते त ताकत की जो है हमारी क्या वैलू है उसको बतानी कि हमने पूरी कोसिस की और वहां तक हमने सफर भी में क्योंकि आपको पता होगा जब यह जो इस पीक अप एससी रेलवे के लिए चला था उसमें सरकार को बैक फूट पर आना पड़ा और इसी पेकार से अधिनसर सिवा चैना इस पर यहां फर्मास्ष्ट का या फिर गण्या परवेच्छा के साथ साथ मंडी परसत तो अभी लेट है लेकिन इन तीन-चार रिजल्टों मेंसे कोई रिजल्ट अगले सब्ता और समें अधिन जारी किया जा सकता है आगे बात करेंगे हम लोग परिच्छा के लेकर के ज परिच्छा इस सितंबर में कोई भी परिच्छा उजुद नहीं करा जाएगी सिर्फ हो सिर्फ इंटर्व्यू के सिवा तो यह महत्पूर चीज है कि आपका जो है परिच्छा जो है वह अक्टूबर के तीसे सब्ता में करा जा सकती है और बात करूंगा मैं एस सो की जिया इस पी चरिए आगे बरतेक खबरों में यहां से उत्ता पर्देश अधिनस्त सिवा चेयनel की इस भरती से संबंद में हाई कोट का हस्ता स्थेफ से इंकार किया है जिया पर्देश कर को बड़ी रहतर दिये और कोट ने उत्तर परदेश अधिनस सिवा चैनों की लेट टेक्निशन बर्ती दोयार सोला की बाइधानिक्ता के खिलाब दाखिली आजकाओं पर हस्ता सेप करने से इनकार कर दिया है कोट ने का की चैन प्रिकरिया में कोई भी अवेदिनिक्ता नहीं है और कोट के अधेश अंसान नीमों का पालन करतेवें चैन किया गया है और कोट ने इस मौमले में दाखिली अर्टनों याजकाएं खारिश कर दिया है और यहाँ देश नियाय मुर्ती सौरब स्याम समसेरिग ने नामित पांडे वा दर्जनों अन्र की याजकाओं पर दिया है कोट ने अंतरी मादेश से पहले ही चैनित अबर्तियों की कोबिट नामित परकों की कान न्यूकती पलगी रोग को खत्म करते में सरकार को अस्पतालों में तैनाथी की छूट दे दी थी और कोट ने कहा है कि लैब टेक्निजन भर्ती मामले के लिए 20 दिसंबर 2003 के सासना के निमाउं सारं इंटर्मीडियर पाशराज मेटकल फेकल्टी में पंजुकित लैव टेकनिशन को कोई योग करार दिया गया है की बिग्यापन सर्तों में पंजुकित होने की सर्त नहीं थी ऐसे में चैनित अभ्यत्यू को पंजी कृत होने का बॉका दिया है और सचातकार में एक पत्परतिन को बुलाने के लिए कटाब मार्क में धेल दी गई थी इसलिए यह काना साही नहीं है कि गेम के बीच में नियम बदले गए कोट ने कहा कि एच्पो एच्एन में दुर्भावना और पच्पाद का आरोप नहीं लगा गया है और चैन में अब अधनिक्ता का साच नहीं है कोट ने यह भी कहा कि केवल सामान और निराधार आरोपा पर चैन प्रिक्रिया रद्द नहीं की जा सकती है तो यानि लेप्ट प्र भर्ति को लेकर के जो आज रखी गई थी हाइड को ने उसको रिजक्ट कर दिया है फहारीच कर दिया है और बरति में यस्था करने से। कर दिया है कि यह भड़ती यानि जो लोग इसके समझने आज का अधायर किये थे अब उनकी सुनवाई नहीं होगी जिन लोग अच्छे न हो चुका है फाइनली वो लोग नियुक्ति पर जैसे आपको एपाइन्मेंट लेटर लोगों को मिल चुका है और वो पर्माइनेंट क चल लिए के दारा अब देखेते हैं सीबी आई ने आयोग के चार अपर निजी सर्चों से लंबी पोस्त आच कि है उत्ता प्रदेश लोग सी वाइव के पर इच्छा से जूड़े कमचार्यों के टीम ने खगाले रिकार्ड छात्रों को असौसन जल्द ही होगा उनके साथ सीबी आई कैम कार्याले में उतर प्रदेश लोग से वायोग की सिकायतों के चात्रों सीबी आई कारियों से मिलकर अपना पच्छ रखा और चात्रों ने लगातार हो रही देरी पर सवाल उठा है तो सीबी आई के अधिकारियों ने कहा धैरे रखी है आप लोग उनके साथ जल्द नया होगा और शातरों स्रीबियाई के अधिकारियों से लगातार जाच में हो रही देरी पर सवाल किये जाने के बाद उन्होंने यह अस्वाशन दिया है जिए आप देश आते हैं लोग स्रीबा की परिचाओं का जान्स करने साहर पहुची स्रीबियाई टीम ने लगातार दूसरे दिन भी गहान पूस्ताच की और पहले दिन अब लेक में गरबड़ी मिलने के बाद टीम ने बुद्धवार को आयोग के चार अपन निजी की और चात्रों ने अपनी बात रखी है अपन निजी सच्चु परिच्चा में गरबड़ी की सुई अभी एक दिन पहले मुखमतरी कारियाले के बरखास्त अपन निजी सच्चु की और से घूम गई है और पता चला है कि इस अपने अमर के लिए उसे मिली भागत है आप द सतीष चंदिवेदी ने एक बड़ा भ्यान जारी कर दिया है सबसे अचीची चीज आप देखते ही कि अब आप लोगों की परिच्चाएं नहीं करा जाएंगे जियाँ डियालेड यानि पूर्ब नाम बीटीसी तीन लाख और तालीस यहर पर सिच्चु बिन्या परिच्च सबसरी के बीट परिच्ची चाहएं दीजें स समस्च्च के बिन्या नहीं करा जाएंगे जाएंगे पैसिच्चिच्च Sum看 मिलेगा तिक मात्पूर्ची ज़्यादा खबरे में पढ़ूंगा नहीं आपको मात्पूर्ची बता रहा हूं बेसिक सिच्छा राजमंती स्वतन प्रभाद डाक्टर सतीस चंद्र दिवेदी ने बुद्धवार को इस निर्ड़ी की जानकारी दी है और बेसिक सिच्छा ने बताया है कि डियालेट पर दिवेदी से नहीं खुलेंगे मार दर्सन के लिए उसकूल परदेश में लगातार बढ़ते कोरोना संग्मर के मदें नजर 21 सितंबर से माध्मिंग बीदाले नहीं खोले जाएंगे सितंबर के बाद कोरोना संग्मर की इस्तितिका जाजा ले करने के बाद है उसकूल खोलने का फैशलाक लिया जाएगा अनलाग फोर के ताथ 21 सितंबर से कंटेनमेंट जोन को छोड़कर बारी बाकी सभी चेत्रों में कच्छा नौ से बार तक की विद्यार्थ्यों को मार दर्सन के लिए बुलाने की अन्मति दे गई थी है ना तो य आप लोग वीडियो को लाइक कर दीजेगा और इस वीडियो को शेर भी कर दीजेगा है ना मिलते हम नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट इंफार्मेशन के साथ अब तरक के लिए धन्नमाद नमस्कार